हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. ये खुशबूदार परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट madhukamini. इनके फ्लावर छोटे लेकिन गुच्छों में खिलते हैं। फ्लावर से बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। बात करें प्राइस की तो ये प्लांट मैंने ट्वेंटी रुपीज़ में ख़रीदा था। लगभग सभी नर्सरीज में ये ट्वेंटी, थर्टी और फिफ्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है। इसकी एक छोटी वेराइटी भी आती है जिसमें प्लांट भी छोटा होता है और उसमें जो फ्लावर आते हैं वो भी छोटे होते हैं। वो वेराइटी काफ़ी महंगी आती है, लेकिन जो वीडियो में आप देख रहे हैं ये अगर आप पॉली बैग में लेते हैं तो थर्टी से फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाता है। इससे ज़्यादा आप इस प्लांट के लिए पे मत कीजिएगा। अगर आप नॉर्मल हाइट में लेते हैं तो फिफ्टी रुपीज़ तक मिल जाता है। देख सकते हैं एक ही टाइम पर इस प्लांट पर बहुत अच्छी ब्लूमिंग होती है। फ्लावर से बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। जब ये खिलते हैं तो पूरा आंगन महक उठता है। इसे आप कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। बारिश में कटिंग का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। बात करें सनलाइट की तो इसे आप फुल सन में भी रख सकते हैं या फिर ऐसी जगह पर रख सकते हैं जहाँ पर चार से पाँच घंटे की धूप आती हो। मैंने इसे ऐसी जगह पर ही रखा है जहाँ पर चार से पाँच घंटे की धूप आती है। ये लगातार ब्लूमिंग करने वाला प्लांट होता है। देख सकते हैं मैंने इसे टेन इंच पॉट में ग्रो किया है। लगभग दो साल पहले मैंने इसे अपने गार्डन में ऐड किया था। मैं इस प्लांट को ट्वेंटी रुपीज़ में लेकर आया था और तब मैंने इसे टेन इंच पॉट में रिपोर्ट किया था। तब से लेकर अभी तक ये इसी पॉट में है। बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहा है, बहुत अच्छी ब्लूमिंग भी कर रहा है। ये प्लांट रुक रुक कर लगभग पूरे समर ब्लूमिंग करता रहता है। ब्लूमिंग मार्च मंथ से स्टार्ट होती है और अक्टूबर तक ये बहुत बढ़िया ब्लूमिंग करता है। फ्लावरिंग ख़त्म होने के बाद ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। इसे कट नहीं करना चाहिए क्योंकि अभी भी इसमें बहुत सी कलियां होती हैं जो बड़ी होती हैं और फिर से इस प्लांट पर ब्लूमिंग होती है। देख सकते हैं, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको कलियां दिखाई देंगी। जब सभी फ्लावर खिल जाएं तब ही इसे कट करना चाहिए। ये प्लांट एक बार ब्लूमिंग करता है, फिर जो कलियां रह जाती हैं वो दोबारा बड़ी होती हैं और बहुत ही अच्छी ब्लूमिंग होती है। इस तरह से ये प्लांट लगभग पूरे समर ब्लूमिंग करता रहता है। बात करें वाटरिंग की तो मिट्टी सूखने के बाद ही इस प्लांट पर वाटरिंग करना चाहिए। इसके अलावा चावल का पानी भी आप इस प्लांट को दे सकते हैं, जिसे माड़ कहते हैं। मैं इसे हफ्ते दस दिन में एक बार चावल का पानी ज़रूर देता हूँ। इसके अलावा फ्रूट पील फर्टिलाइज़र भी आप इस प्लांट पर अप्लाई कर सकते हैं, उसका भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। जैसे कि बनाना पील फर्टिलाइज़र, केले के छिलकों को आप हल्का हल्का बारीक काट लीजिए, उसे किसी कंटेनर में डाल दीजिए, कुछ पानी डाल दीजिए। चौबीस घंटे बाद आप उस पानी को इस कंटेनर में डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है।
हर बार ब्लूमिंग ख़त्म होने के बाद आप इस प्लांट को खाद ज़रूर दें। खाद के रूप में आप काउडंग कंपोस्ट या फिर वर्मी कंपोस्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है तब काउडंग कंपोस्ट नहीं देना चाहिए। उसे देने से कई बार आपका प्लांट झुलस भी सकता है। उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर आप प्लांट को दे सकते हैं या फिर काउडंग कंपोस्ट देना चाहते हैं तो कम दें और पूरी तरह से डिकम्पोस्ट गोबर खाद का ही यूज़ करें। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं किस तरह की गोबर खाद का यूज़ करता हूँ। यह है गोबर खाद और ये पूरी तरह से डिकम्पोज्ड है। पूरी तरह से डिकम्पोज जो गोबर खाद होती है वो अलग-अलग होती है, यानी भुरभुरी होती है। तो इस तरह की गोबर खाद को ही आपको हर प्लांट पर यूज़ करना चाहिए। जब ज़्यादा गर्मी हो तो कम गोबर खाद का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये गर्म होती है, कई बार आपके प्लांट को ये झुलसा भी देती हैं। हर बार गोबर खाद देने के बाद आपको पानी प्लांट पर ज़रूर देना चाहिए। इस प्लांट पर पूरे समर अच्छी ब्लूमिंग पाने के लिए इसे फरवरी मंथ में अच्छे से प्रून करना चाहिए। प्रून करने से मल्टीपल ब्रांचेस आती हैं, जितनी ब्रांच होती हैं उतनी इस प्लांट पर कलियां बनती हैं, उतने फ्लावर खिलते हैं। तो ये था मेरा छोटा सा वीडियो। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।